Hello and welcome to my show Bobby the Matinee Idol. दोस्तों, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी तुरंत उसे सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो दोस्तों, द बादशाह ऑफ बॉलीवुड शाहरुख खान के बेटे ARYAN KHAN की बेल फिर से रिजेक्ट हो चुकी है। अब शायद उनको अंदर ही कुछ दिनों के लिए रहना पड़ेगा। So I don't know what is the exact reason, लेकिन उनकी BAIL REJECTED हो गई, इतना मुझे पता चला है। तो मुझे तो इस बात में समझ में नहीं आ रही, इस, इस ARYAN KHAN की BAIL REJECT क्यों हो रही है बार बार। हालांकि दूसरे लोग जो इसके पहले कुछ सालों पहले कितने स्टार्स लोग इन्वॉल्व ड्रग के रैकेट में फंस पकड़े गए थे, उन सबको तो बाद में बेल मिल गई थी, तो ARYAN KHAN को क्यों बेल नहीं मिल रही, ये बात समझ में नहीं आ रही है। और मेरे हिसाब से तो एकदम आम बात है ड्रग्स। कितने व्यूअर्स को इस बात पे आपत्ति है कि मैं बोल रहा हूँ एकदम आम बात है, हालांकि मैं तो रोज़ देखता हूँ ये, तो मुझे मेरे लिए तो ये कोई ड्रग्स ले रहा है, it's a very common thing, just like person selling vada pav. Bandra में तो ये आम बात है। तो I don't know why they are making such a big issue. तो देखते हैं अब उनको बेल कब मिलती है। I hope he gets the bail in this month itself, क्योंकि शाहरुख खान का बर्थडे आ रहा है सेकेंड ऑफ नवंबर को, तो I think इस नेक्स्ट वीक उनको बेल मिल जाए तो अच्छा है। तो, तो बाद में दिवाली वैकेशन चार पाँच दिन बंद रहेगा सब कुछ, तो उसमें और डिले हो जाएगा, तो फिर नवंबर आठ तारीख तक पहुंच जाएगा। तो I hope everything goes fine, और जो नेक्स्ट उनकी नेक्स्ट वीक को शायद उनको मिल जाए तो अच्छी बात है बेल, वरना I don't know what's going to happen, because some people are just trying and trying to pull Shahrukh Khan down. I don't know, because तो मेरे हिसाब से तो कुछ सालों पहले भी एक न्यूज़ ऐसी आई थी कि some people wanted to trap Shahrukh Khan, वो शाहरुख खान को फंसाना चाहते थे, but Shahrukh Khan is very smart, वो तो शायद चुंगल में नहीं आए, तो उन्होंने सोचा चलो शाहरुख खान चुंगल में नहीं आए तो उसके बेटे को फंसा देते, बिकॉज इवेंचुअली अगर ARYAN KHAN को पकड़ेंगे, उनकी नस दबाएंगे तो the pain will go to the parents, Shahrukh Khan को भी दर्द होगा ARYAN KHAN की नस दबाएगी तो। तो शाहरुख खान तो हाथ में नहीं आए तो उनके बेटे को उन्होंने पकड़ लिया। मेरा ऐसा मानना है कि चलो किसी भी तरह कुछ तो कुछ करना पड़ेगा। दिस पे मेरे हिसाब से पर्सनल ग्रज जो कुछ सालों पहले ऐसी बातें आई थी, some people wanted to trap Shahrukh Khan, वो हाथ में नहीं आए तो इसको फंसा दिया ARYAN KHAN को। तो लेट्स सी, और एक्चुअली क्या हुआ किसी को पता नहीं, मीडिया में ऐसा कुछ बताते बता भी नहीं रहे कि क्या क्या हुआ था। सिर्फ इतने बोल रहा है कि ड्रग्स केस में पकड़ा गया, परफेक्ट डिटेल किसी को नहीं पता, तो what to say I don't know. तो I just hope the next week ARYAN KHAN की बेल हो जाए, अगर दिवाली तक जाएगा तो बहुत गड़बड़ हो जाएगी, तो चार पाँच दिन फिर सब कुछ बंद रहेगा, it will go till November eight then. तो let's see what happens next week. Till then keep watching my channel. Bye bye the Matinee Idol. So bye saying goodbye. God bless you all.